चुप रहा। हेलो जैन दोस्तों, मैं राहुल सिंह, Rahul WiFi Study में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड के संबंधित खबर लेकर के मैं आपके समझ आ जाऊँ। जैसा कि आप लोग देख रहे होंगे, एक पेज कह सकते हैं, एक नोटिस जो वायरल हो रही है कि रेलवे में हज़ारों पदों पर विज्ञापन आया हुआ है और ऑनलाइन आवेदन लिए जा रहे हैं, जिसकी तारीख भी अभी आपके पास है, यानी इसमें अगस्त सितंबर तक ये तारीख है और साथ में वेबसाइट भी दी गई है। तो इस भर्ती में कितनी सच्चाई है इसके बारे में हम लोग जानेंगे, देखेंगे, लेकिन उससे पहले चाहेंगे चैनल पर अगर आप पहली बार विजिट किए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकॉन की घंटी प्रेस कर लें ताकि R R B, N T P C और R C group D के संबंध में प्रत्येक महत्वपूर्ण खबर आप तक Rahul WiFi Study चैनल के माध्यम से पहुंचाई जा सके। तो चलिए बढ़ते खबरों में आगे। आप देख सकते हैं इसकी पूरी क्लियरिटी रेलवे विभाग की तरफ से जारी कर दिया गया है। आप देख सकते हैं ये फर्जीवाड़ा है या सच्चता है, कितनी सच्चाई है यहाँ से देख सकते हैं। यहाँ से आप लोग खबरें देख सकते हैं कि भर्ती और ट्रेन निरस्तीकरण की सूचना जो थी वो पूरी तरीके से क्या है, फर्जी फर्जी निकली है। रेलवे ने इसके संबंध में नोटिस भी जारी कर दिया है इसके पूर्व ही, लेकिन आज न्यूज़पेपर में भी इसकी खबर आ चुकी है। अफसरों ने पूरी तरीके से इस विज्ञापन का खंडन किया है, यानी पूरी तरीके से आप देख सकते हैं विज्ञापन के जरिए रेलवे में निकली और भर्ती और सोमवार को 30 सितंबर तक ट्रेनों के निरस्तीकरण की सूचना पूरी तरह से गलत है। रेल अधिकारियों ने सोशल मीडिया और व्हाट्सएप पर चल रही दोनों खबरों का खंडन किया और पूर्वोत्तर रेलवे सीपीआर ने दोनों ही खबरों को फर्जी बताते हुए लोगों से सावधान रहने की बात कही है। दरअसल सोमवार को सोशल मीडिया पर नियमित ट्रेनों के संचालन को लेकर एक लेटर जारी हो गया, जिसमें 12 अगस्त तक निरस्त ट्रेनों का संचालन 3 अगस्त तक निरस्त के बताया जाने लगा। मामले की जानकारी रेल अधिकारियों को हुई तो उन्होंने तुरंत सोशल मीडिया से लेकर सब जगह इसका खंडन किया और पूर्वोत्तर रेलवे सीपीआरओ पंकज कुमार सिंह ने बताया कि रेलवे ने ऐसा कहीं भी कोई पत्र जारी नहीं किया है। ट्रेनें अगले आदेश तक निरस्त हैं, फिलहाल स्पेशल ट्रेन नहीं, ट्रेनें चलती ही रहेंगी। उधर सीपीआरओ ने यह भी बताया कि कुछ दिन पहले ही रेलवे में भर्ती की लेकर भी एक विज्ञापन छपा था, जिसमें एवरस्टान इन्फोटेक के सहयोग से, यानी थर्ड पार्टी के सहयोग से 11 साल की जो संविदा पर जॉब निकली हुई थी, जिसमें junior assistant, controller, booking clerk सहित अन्य पदों पर भर्तियां करने का जिक्र था। उन्होंने इस विज्ञापन को पूरी तरीके से फर्जी बताया और उन्होंने ये भी कहा कि ऐसे विज्ञापन लोगों को गुमराह कर रहे हैं। उन्होंने बताया कि कोरोना में ठग ऐसे ही विज्ञापन निकालकर बेरोजगारों को बरगलाने का काम कर रहे हैं। यानी जो नोटिस जारी हुआ था विज्ञापन के संबंध में वो बिल्कुल फर्जीवाड़ा है, कहीं भी कोई सच्चाई नहीं है। और मुझे लग तो ये भी लगता है कि कुछ लोगों ने वहाँ से जा कर के वेबसाइट से पेमेंट भी कर दिया होगा, तो उन लोगों के लिए तो बहुत ही बुरी खबर है कि यानी ये पूरी भर्ती जो प्रक्रिया है पूरी तरह फर्जीवाड़ा है, कहीं भी किसी प्रकार की उसमें कोई भी रियलिटी नहीं है। तो एक महत्वपूर्ण चीज़ आप तक Rahul WiFi Study चैनल के माध्यम से पहुँचाई जा रही है। मैं आशा करता हूँ ये खबर आपको अच्छी लगी होगी, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके शेयर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।